नमस्कार, सुलगता सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। कांग्रेस नेताओं को जब तक कड़ी फटकार ना लगे, इनको तरीके से बेइज्जत ना किया जाए, तब तक अपनी गलती का एहसास नहीं होता है। कांग्रेस नेताओं की बात इसलिए क्योंकि सबसे ज्यादा ऐसी पार्टी के नेता है जो कोर्ट के फैसले, देश की जांच एजेंसी या पीएम पर कुछ भी बोलने या टिप्पणी करने से पहले नहीं सोचते हैं। हालांकि बाद में इन्हें मुंह की खानी पड़ती है। इसका ताजा उदाहरण तेलंगाना के मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी हैं, जो सुप्रीम कोर्ट की फटकार के बाद बैकफुट पर आ गए हैं और कोर्ट से लताड़ लगने के बाद बिना शर्त माफी मांगी है, जिसके बाद पार्टी हाईकमान की भारी बेइज्जती हो गई। सुप्रीम कोर्ट से लगे फटकार के बाद और रेवंत रेड्डी की इस हरकत पर तमाम तरह के सवाल सुलग रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में क्यों बढ़ गई रेवंत रेड्डी की मुश्किल? तेलंगाना सीएम को कैसे लगी जमकर फटकार? लताड़ के बाद सीएम को किससे मांगनी पड़ी माफी? सोनिया और राहुल गांधी का क्यों उतरा मुंह? इन सवालों ने सियासी पारा हाई कर दिया है और कांग्रेस की जमकर फजीहत करा दी है। सुलगता में आगे बताएंगे सुप्रीम कोर्ट के सख्त रवैये का आगे क्या होगा असर, पीएम पर टिप्पणी करना कांग्रेस नेता को कैसे पड़ा भारी। लेकिन सबसे पहले बात सीएम रेवंत रेड्डी की। तेलंगाना के मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी ने BRS नेता के कविता को जमानत पर दिए बयान के लिए सुप्रीम कोर्ट से बिना शर्त माफी मांगी है। रेवंत ने एक्स पर एक पोस्ट में लिखा कि मेरे बयान को लेकर जो खबरें छपी गई उनमें कमेंट का गलत अर्थ निकाला गया। रेवंत ने लिखा कि 29 अगस्त की कुछ खबरों में मेरे नाम से कमेंट किए गए, जिससे यह माना गया कि मैं माननीय न्यायालय के विवेक पर सवाल उठा रहा हूं। मैं उन खबरों में दिए बयानों के लिए बिना शर्त खेद व्यक्त करता हूं। मैं न्यायपालिका का सम्मान करता था और करता रहूंगा। बता दें कि 29 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट में कैश फॉर वोट केस की सुनवाई के दौरान जस्टिस बी आर गवई की बेंच ने रेवंत के बयान पर नाराजगी जताई थी। कोर्ट ने पूछा था कि क्या हम नेताओं से पूछकर फैसला सुनाते हैं। जस्टिस बी आर गवई की बेंच ने 29 अगस्त को कैश फॉर वोट केस में सुनवाई की। इस दौरान उन्होंने रेवंत रेड्डी के वकील मुकुल रोहतगी से पूछा, क्या आपने अखबार पढ़ा कि उन्होंने यानी कि रेवंत रेड्डी ने क्या कहा है, उसे पढ़िए। कोर्ट ने कहा कि सियासी लड़ाई में कोर्ट को घसीटना ठीक नहीं है। कोर्ट नेताओं से पूछकर फैसले नहीं सुनाती। ऐसे बयान लोगों के मन में आशंका पैदा करते हैं। गौर करने वाली बात यह है कि तेलंगाना सीएम ने 28 अगस्त को मीडिया से बातचीत में कहा था कि तेलंगाना के पूर्व सीएम केसीआर की बेटी और एमएलसी के कविता को 5 महीने में जमानत मिलने पर संदेह है। मनीष सिसोदिया को 15 महीने बाद जमानत मिली, जबकि सीएम केजरीवाल को अभी तक जमानत नहीं मिली है। रेवंत रेड्डी ने आरोप लगाया था कि BRS ने 2024 के लोकसभा चुनाव में भाजपा की जीत के लिए काम किया। ऐसी भी चर्चा है कि कविता को BRS और भाजपा के बीच समझौते के कारण जमानत मिली है। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली शराब नीति से जुड़े भ्रष्टाचार और मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में 27 अगस्त को के कविता को जमानत दी।
कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए कहा था कि इस केस में जांच पूरी हो चुकी है, ट्रायल के जल्द पूरे होने की उम्मीद नहीं है। के कविता महिला है और पीएमएलए के सेक्शन 45 के तहत उन्हें जमानत मिलनी चाहिए। इसी कोर्ट में कई आदेशों में कहा गया है कि अंडर ट्रायल कस्टडी को सजा में नहीं बदलना चाहिए। कविता 1 जुलाई को दिल्ली हाईकोर्ट में जमानत के लिए गई थी। तब कोर्ट ने कहा था कि वो मुख्य आरोपी हैं और जांच अभी अहम मोड़ पर है, अभी जमानत नहीं दी जा सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने जमानत देते वक्त हाईकोर्ट के इस फैसले का जिक्र भी किया और उस पर टिप्पणी की। तेलंगाना के पूर्व सीएम के चंद्रशेखर राव की बेटी के कविता को ईडी ने 15 मार्च को हैदराबाद से अरेस्ट किया था। इसके बाद सीबीआई ने उन्हें 11 अप्रैल को कस्टडी में लिया। दिल्ली शराब नीति केस में जमानत पाने वाली के कविता तीसरी बड़ी पॉलिटिकल लीडर है। उनसे पहले सुप्रीम कोर्ट ने आम आदमी पार्टी के संजय सिंह और मनीष सिसोदिया को इस केस में जमानत दी है। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट की बेंच BRS विधायक गुंटा कंडला जगदीश रेड्डी की तरफ से लगाई याचिका पर सुनवाई कर रही थी। जगदीश ने मुकदमे को तेलंगाना से दूसरे राज्य में ट्रांसफर करने की मांग की थी, जिसके बाद कोर्ट ने कहा कि वह मामले के लिए विशेष सरकारी वकील की नियुक्ति करेगा। रेवंत रेड्डी को 31 मई 2015 को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो यानी कि एसीबी ने विधान परिषद चुनाव में टीडीपी उम्मीदवार वेम नरेंद्र रेड्डी का सपोर्ट करने के लिए मनोनीत विधायक एल्विस एंटीफेंशन को 50 लाख की रिश्वत देते हुए गिरफ्तार किया था। रेवंत तब तेलुगु देशम पार्टी में थे। जानकारी के अनुसार 31 मई 2015 की दोपहर को रेवंत कथित तौर पर एंग्लो इंडियन समुदाय से मनोनीत विधायक एल्विश एस्टीफेंसन के सिकंदराबाद स्थित घर गए थे। कथित तौर पर रेवंत बैठक से पहले फोन पर एस्टीफेंसन के संपर्क में थे और कथित तौर पर उन्होंने उन्हें वोट के लिए पैसे देने का संकेत भी दिया। वहीं तत्कालीन मुख्यमंत्री केसीआर द्वारा मनोनीत स्टीफेंसन ने एसीबी को इसकी सूचना दे दी, जिसने उनके फ्लैट में सभी संभावित स्थानों पर छिपे हुए कैमरे और ऑडियो रिकॉर्डिंग डिवाइस लगाकर जाल बिछाया और एक स्टिंग ऑपरेशन किया। एसीबी की वीडियो रिकॉर्डिंग में कथित तौर पर रेवंत और उनके दो सहयोगियों को स्टीफेंसन को 50 लाख रुपए की पेशकश करते हुए दिखाया गया था, जब पुलिस अधिकारी उन्हें गिरफ्तार करने के लिए पहुंचे थे। हालांकि रेवंत ने इस बात से इनकार किया कि वो मनोनीत विधायक को रिश्वत देने की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने हमेशा इस मामले में खुद को निर्दोष बताया है। उन्होंने दावा किया है कि स्टीफेंसन ने उन्हें एक व्यापारिक सौदे पर चर्चा करने के लिए अपने घर बुलाया था। उन्होंने आरोप लगाया कि एसीबी की कार्रवाई तत्कालीन सीएम केसीआर के इशारे पर की गई थी। 1 जुलाई 2015 को उन्हें हाईकोर्ट से जमानत मिल गई और चेरलापल्ली सेंट्रल जेल से रिहा कर दिए गए। रेवंत का स्वागत करने के लिए टीडीपी कार्यकर्ताओं और उनके समर्थकों की भारी भीड़ वहां जमा हो गई, जहां उन्होंने केसीआर सरकार को गिराने की कसम खाते हुए अपना प्रसिद्ध भाषण भी दिया था।
एसीबी ने रेवंत और अन्य आरोपियों के खिलाफ भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम और आईपीसी की धारा 100 बी यानी कि आपराधिक साजिश सहित अन्य आरोपों के तहत आरोप पत्र दायर किया था। वहीं कोर्ट में मुकुल रोहतगी ने रेड्डी की ओर से माफी मांगी और कहा कि मुझे अपनी गलती सुधारने दीजिए और मामले को सुनवाई के लिए सूचीबद्ध कर दीजिए। नाराज दिख रही पीठ ने रोहतगी से कहा कि अगर आप उच्चतम न्यायालय का सम्मान नहीं कर सकते तो सुनवाई कहीं और करवा लीजिए। वहीं पीठ ने मामले को सुनवाई के लिए सोमवार के लिए सूचीबद्ध कर दिया। इन सब के बीच गौर करने वाली बात यह है कि जिस तरह से कोर्ट ने सख्त रुख अपनाया और रेवंत रेड्डी को माफी मांगनी पड़ी, ये कैसे बाकी अनाप शनाप बोलने वाले नेताओं के लिए सबक बनेगा? क्योंकि सिर्फ कांग्रेस ही नहीं, आम आदमी पार्टी के नेता भी जांच एजेंसियों और देश के पीएम मोदी पर तरह-तरह के आरोप लगाते रहते हैं। दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने केजरीवाल को जमानत न मिलने पर बीजेपी पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि सीबीआई बीजेपी की कठपुतली बन गई है। उन्होंने कहा कि अरविंद केजरीवाल को जेल में रखने के लिए बीजेपी के एजेंडे पर सीबीआई कठपुतली बनकर नाच रही है। उन्होंने कहा कि जिस दिन अदालत में जाकर सीबीआई कहती है कि जमानत याचिका पर हमारा जवाब तैयार नहीं है, इसलिए जमानत की सुनवाई चौदह दिन आगे बढ़ा दी जाए, उसी दिन सीबीआई का जवाब मीडिया में दे दिया जाता है ताकि सीबीआई का जवाब अगले दिन अखबारों की एक तरफा हेडलाइन बन सके। इतना ही नहीं, आम आदमी पार्टी यानी कि आपके राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने भी ईडी और सीबीआई जैसी जांच एजेंसियों के एक्शन पर सरकार पर बयानबाजी की थी। संजय सिंह ने तो कहा था कि जहां भी मनमानी हो रही है, ईडी, सीबीआई इत्यादि सभी जगह बस एक ही वाक्य सुनने को मिलता है, सर समझिए ऊपर से प्रेशर है, सब मान रहे हैं तानाशाही है, पूरा देश जानता है तानाशाह कौन है। माना जा रहा है कि संजय सिंह का इशारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ था। तो क्या ऐसे नेताओं पर कार्रवाई की जरूरत नहीं है? आखिर इन लोगों पर कब तक तगड़ा एक्शन लिया जाएगा जिसके बाद इनकी अक्ल ठिकाने लगेगी? वहीं गौर करने वाली बात यह भी है कि पीएम मोदी पर टिप्पणी करके कांग्रेस के एक और नेता फंस गए थे, जो फिलहाल चर्चा में है। दिल्ली हाईकोर्ट ने कांग्रेस सांसद शशि थरूर की याचिका खारिज कर दी, जिसमें उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को निशाना बनाकर एक टिप्पणी की थी। इसको लेकर बीजेपी नेता ने उनके खिलाफ मानहानि का मुकदमा दायर किया था। इसे शशि थरूर ने कोर्ट में चुनौती दी थी। थरूर ने ट्रायल कोर्ट के 2019 के आदेश को रद्द करने की मांग की थी, जिसके तहत उन्हें आरोपी के तौर पर तलब किया गया था और 2 नवंबर 2018 की शिकायत को रद्द करने की मांग की गई थी। हाईकोर्ट ने 16 अक्टूबर 2020 को आपराधिक कार्रवाई पर रोक लगा दी थी और अंतरिम आदेश को रद्द कर दिया था। साथ ही पक्षों को 10 सितंबर को निचली अदालत में पेश होने का निर्देश दिया था। जस्टिस अनूप कुमार मेंदिरत्ता ने आदेश सुनाते हुए कहा कि कार्रवाई रद्द करने का कोई आधार नहीं बनता है।
बता दें कि 2018 में बेंगलोर लिटरेचर फेस्टिवल में बोलते हुए कांग्रेस सांसद ने कथित तौर पर एक अनास आरएसएस सूत्र का हवाला दिया, जिसने कथित तौर पर मोदी को शिवलिंग पर बैठे बिच्छू के रूप में वर्णित किया था। उन्होंने इसे असाधारण रूप से आकर्षक रूपक कहा। इस टिप्पणी पर मानहानि का यह मामला बीजेपी नेता राजीव बब्बर ने दायर किया था, जिन्होंने थरूर के टिप्पणी पर आपत्ति जताते हुए दावा किया था कि कांग्रेस नेता के बयान से उनकी धार्मिक भावनाएँ आहत हुई है। तो इस तरह से कांग्रेस के कई ऐसे नेता हैं जो अपने जुबान पर लगाम नहीं लगाने के कारण मुसीबतों में फंसते जाते हैं। किसी और की बात क्यों करना, कांग्रेस नेता राहुल गांधी खुद अपनी जुबान के कारण कई मामलों में फंसे हुए हैं, जिससे उनकी मुश्किलें बढ़ती जा रही है। सुलगता सवाल में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।